नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 14 जून 2022 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है मंगलवार का है, शुभकृत नाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, ऋतु ग्रीष्म का है, महीना ज्येष्ठ का है। आज की जो तिथि है वो पूर्णिमा की है, नक्षत्र ज्येष्ठा है, योग साध्य है। दिन का जो करण है वो विष्टि है और जो रात का करण है वह बाल है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वो शुरुआत होगा दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर दो बजकर नौ मिनट तक और अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से लेकर बारह बजकर इक्यावन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उसी प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वो शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर पचास मिनट से लेकर पाँच बजकर बत्तीस मिनट तक और यमगंड काल सुबह नौ बजकर चार मिनट से लेकर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उसी प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है यह चंद्रमा वृश्चिक राशि में भ्रमण करेगा। शाम छह बजकर बत्तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा धनु राशि में भ्रमण करने जा रहा है। उसी प्रकार आज के दिन चंद्र और रवि का प्रतियोग होने जा रहा है। उसी प्रकार चंद्र और नेपच्यून का केंद्र योग भी होने जा रहा है और चंद्र और शनि का लाभ योग भी होने जा रहा है। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के द्वितीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। शाम छह बजकर बत्तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके भाग्य भाव में भ्रमण करेगा और आपके दशम, आपके लाभ भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आपके व्यय भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है पूर्णिमा का दिन है। सबसे महत्वपूर्ण बात, शाम तक किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना, चाहे वो किसी भी क्षेत्र से रिलेट करने वाले हो। आपको अपने स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। शाम छह बजकर बत्तीस मिनट के बाद का जो समय है उसमें आपकी जो मानसिकता है उसमें अचानक बदलाव देखा जाएगा जो कि पॉजिटिव रहेगा, सकारात्मक रहेगा। तो जो भी महत्वपूर्ण काम है, जो भी निर्णय है, वो शाम के बाद आप ले सकते हैं और वो सही साबित होते हुए नजर आएंगे। लेकिन संपूर्ण दिन आपको खुद के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के राशि में से रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। शाम छह बजकर बत्तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके अष्टम भाव में भ्रमण करेगा और आपके दशम भाव में स्थित रवि के शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके लाभ भाव में स्थित गुरु नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है थोड़ा महत्वपूर्ण है। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और ये तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है, तो ध्यान रखिए जो भी महत्वपूर्ण काम है आप शाम के बाद ले सकते हो। शाम के बाद का जो समय है उसमें भी थोड़ा सा आपको सेहत के बारे में ध्यान रखना होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय आज संपूर्ण दिन में बिल्कुल भी नहीं लेना। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन मिथुन राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। राशि के व्यय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, खास करके आपका जो भी कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड बिल्कुल भी नहीं लेना। आपको खुद के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। स्वास्थ्य के बारे में छोटे मोटे प्रॉब्लम, उससे इसका का थोड़ा सा स्ट्रेस आज के दिन आपको आ सकता है। उसी प्रकार आप अगर आपको कोई महत्वपूर्ण काम है तो शाम के बाद ले सकते हो। शाम के बाद का जो समय है, है उसमें छः बजकर बत्तीस मिनट के बाद ये चंद्रमा आपके सप्तम भाव में भ्रमण करेगा और आपके भाग्य भाव में स्थित शनि के साथ लाभ योग करेगा और आपके दशम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ केंद्र योग करेगा। शाम के बाद के समय उसमें आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार हैं उनके साथ आपकी जो ताल्लुकात है वो नॉर्मल देखे देखते हुए नजर आएंगे, लेकिन संपूर्ण दिन है वो थोड़ा बहुत स्ट्रेस से गुजर सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के लाभ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। शाम छह बजकर बत्तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके षष्ठ भाव में भ्रमण करेगा और आपके अष्टम भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है। उसी प्रकार आपके भाग्य भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है। तो आज का जो जो दिन है महत्वपूर्ण है। अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ आज के दिन छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है और वह तकरार थोड़ी बढ़ भी सकती है। आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण फाइनेंशियल जो काम होंगे वो बिल्कुल भी नहीं करना, ये बात जान लेना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। शाम के बाद का जो समय है उसमें आपको अच्छे लाभ वगैरह मिलने की संभावना थोड़ी ज़्यादा बन रही है, लेकिन स्वास्थ्य के बारे में ध्यान रखना ज़्यादा आवश्यक होगा। स्ट्रेस लेवल आपका थोड़ा बढ़ सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है सिंह राशि। सिंह राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के दशम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। शाम छह बजकर बत्तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके पंचम भाव में भ्रमण करेगा और आपके अष्टम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग करने जा रहा है और आपके सप्तम भाव में से शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपके घर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। जो भी आपका कार्य क्षेत्र है वहाँ पर भी जो परिस्थितियाँ है वो नॉर्मल नहीं रहेंगे। आपको अपने पर काबू रखना बहुत ही ज़्यादा आवश्यक होगा। हालांकि शाम के बाद का जो समय है उसमें जो बातें हैं वो काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल हो जाएगी। आप आप अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ आपकी जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आपकी जो ताल्लुकात है वो काफ़ी बेहतर होते हुए नजर आएंगे। तो शाम के बाद का जो समय है वो काफ़ी अच्छा है। जो भी महत्वपूर्ण निर्णय है वो शाम के बाद आप ले सकते हो, लेकिन शाम के शाम के पहले का जो समय है उसमें थोड़े बहुत आपके जो घर के जो लोग होंगे उनके साथ तकरारें हो सकती है। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के भाग्य भाव में स्थित आप ही के भाग्य भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है थोड़ा सा महत्वपूर्ण है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम, ट्रैवलिंग से रिलेटेड कमिटमेंट करने हैं, प्रॉमिसेस करनी है, किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। अगर आप करते हो तो वो पूरे तो नहीं होंगे, लेकिन उसमें फंसने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। शाम के बाद का जो समय है उसमें आप थोड़ा घर पर रहना पसंद करोगे, आराम करना पसंद करोगे और वह आराम आपको मिलेगा भी। तो कुल मिला के देखा जाए तो दिन भर आपको थोड़ा सा नॉर्मल तरीके से किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण जो काम है वह हाथ में नहीं लेने हैं। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप ही के अष्टम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपको पैसे के मामलात में किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं करना, चाहे वो इन्वेस्टमेंट के बारे में है, खर्चे के बारे में है, ऐसी बातें नहीं करना और किसी को कोई भी कमिटमेंट भी नहीं करना। अगर आप बोल के भी किसी को कोई कोई कमिटमेंट करते हो तो वो भी चूकने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है, तो ध्यान रखिए। हालांकि शाम के बाद का जो समय है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी साबित होगा। आपके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं तो उनके साथ आपकी जो ताल्लुकात है वो काफ़ी अच्छे देखे जाएंगे, उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना भी हो सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो शाम के शाम तक का जो समय है उसमें आपको नॉर्मल ही रहना होगा। शाम के बाद आपके जो भी महत्वपूर्ण काम है वह आप हाथ में ले सकते हो। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि में ही चंद्रमा का भ्रमण है और आपके सप्तम भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। शाम छह बजकर बत्तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा और आपके चतुर्थ भाव में से शनि के साथ लाभ योग करने जा रहा है। आपके पंचम भाव में से नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा केंद्र योग भी करने जा रहा है। तो आज का जो, जो दिन है सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप विवाहित हो तो आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो थोड़ा सा आपको पर आपको डोमिनेट कर रहे हैं। तो उसी का जो परिणाम है वो आज के दिन आपको मिल सकता है, उसका जो अनुभव है वो आज के दिन आपको मिल सकता है। उसके वजह से आप में और आपके वैवाहिक जोड़ीदार है उसमें तू तू मैं मैं हो सकती है और वो थोड़ी बढ़ भी सकती है। तो इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। उसी प्रकार शाम के बाद का जो समय है वो, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण और शुभ फलदायी भी साबित होगा। कुल मिलाकर घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर जो प्रॉब्लम हुई थी वो काफ़ी मायने में नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। तो आपको पूरे दिन थोड़ा शांत रहना होगा। शाम के जो बाद का समय है वो आपके लिए फेवरेबल साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आप के षष्ठ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। तो आज का जो दिन है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस लेकर आ सकता है। किसी भी प्रकार के जो काम है, चाहे वो आपके पर्सनल रूप में है, सामाजिक रूप में है, या फिर अगर आप किसी के रिलेशनशिप में है, वैवाहिक जोड़ीदार के बारे में है, आज के दिन किसी भी प्रकार की बड़ी बातें या फिर ऐसी बातें जिसकी वजह से कोई कलह हो, बिल्कुल भी नहीं करना, किसी भी प्रकार के रिस्क भी नहीं लेना। हालांकि शाम के बाद का जो समय है उसमें आपकी जो मनस्थिति है वो पूरी तरह से नॉर्मल हो जाएगी। जो भी महत्वपूर्ण काम है शाम के बाद आप अपने ले सकते हो और वो काफ़ी ईजीली पूरे होते हुए भी नजर आएंगे। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके सप्तम भाव में, आपके पंचम भाव में स्थित नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। तो सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप विवाहित हो तो जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटे मोटे बातों को लेकर तू तू मैं मैं हो सकती है। आपके जो मित्र परिवार है उनके साथ भी आज आपके जो ताल्लुकात है वो बिगड़ सकते हैं। अगर ऐसी कोई बात जो कि महत्वपूर्ण है आपको करनी है तो शाम के बाद आप कर सकते हो। शाम के बाद जो समय है उसमें आपको कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। आपका घूमना फिरना भी काफ़ी ज़्यादा हो सकता है। इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके चतुर्थ भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। तो जो भी आपका कार्य क्षेत्र वहाँ के वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। सबसे महत्वपूर्ण बात, अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ भी आपके जो रिश्ते हैं उसमें खटास आ सकती है। तो शांत रहना बहुत ज़्यादा आवश्यक है। हालांकि शाम के बाद का जो समय है वो काफ़ी अच्छा साबित होगा आपके लिए। आपकी जो मनस्थिति है वो काफ़ी मायनों में नॉर्मल होते हुए नजर आएंगे। कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल हो सकते हैं। मित्र परिवार उनके साथ मुलाकात मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है। तो शाम के बाद का जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है और आपके तृतीय भाव में स्थित रवि के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग करने जा रहा है। शाम छः बजकर बत्तीस मिनट के बाद यह चंद्रमा आपके दशम भाव में भ्रमण करेगा और आपके व्यय भाव में स्थित शनि के साथ यह चंद्रमा लाभ योग करने जा रहा है और आप ही के राशि में से नेपच्यून के साथ यह चंद्रमा प्रतियोग भी करने जा रहा है। सबसे महत्वपूर्ण बात, आज के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय, चाहे वो छोटे भी क्यों ना हो, बिल्कुल भी नहीं लेना, वो चूकने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। शाम के बाद का जो समय है वो काफ़ी अच्छा साबित होगा, लेकिन शाम के बाद का समय में भी आपके जो रिलेशनशिप में व्यक्ति है उनमें और आप में छोटी छोटी बातों को लेकर मिसअंडरस्टैंडिंग होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बनती है। तो आपके लिए आज का जो दिन है थोड़ा सा शांत रहना है। किसी भी प्रकार के भविष्य में आने वाले निर्णय या फिर जो भी कल्पनाएं हैं उस पर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। तो दोस्तों, ये था दिनांक 14 जून 2022 का संपूर्ण राशिफल। आपको राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।